बहुत स्वागत है आपका Janhit Times में, आपके साथ मैं हूं तनु तिवारी। चुनाव आयोग ने aam aadmi party को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया है। वहीं टीएमसी, एनसीपी और सीपीआई जैसी पार्टियों से यह दर्जा वापस ले लिया गया। इसे लेकर जहां आपके नेता और कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं, वहीं टीएमसी कोर्ट जाने की तैयारी में है। इस हिसाब से अब देश में छह दलों, Bahujan Samaj party, Bharatiya Janata party, communist party of India और Indian National Congress, National People's Party और aam aadmi party के पास ही राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा है। ऐसे में अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये राष्ट्रीय पार्टी कैसे बनती है, इसके क्या नियम है और क्या प्रोसेस है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे नई राजनीतिक पार्टी के बनने के लिए क्या-क्या नियम होते हैं। भारत में राजनीतिक पार्टी बनाने के लिए लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस क के तहत प्रावधान है। चुनाव आयोग के मुताबिक पार्टी बनाने वाले व्यक्ति को सबसे पहले भारत के निर्वाचन आयोग की वेबसाइट पर बताए गए फॉर्मेट में एक आवेदन देना होगा। अगर पार्टी का कोई लेटर हेड है तो यह आवेदन उस पर होना चाहिए। इस आवेदन को पार्टी गठन के 30 दिन के भीतर भारत निर्वाचन आयोग के सचिव को भेजना होगा। इसे डाक के माध्यम से या व्यक्तिगत तौर पर किया जा सकता है। इसके अलावा दस हजार रुपए की प्रोसेसिंग फीस देनी होगी। इसे अवर सचिव भारत निर्वाचन आयोग नई दिल्ली के नाम पर डिमांड ड्राफ्ट के तौर पर भेजना होगा। यह फीस किसी भी स्थिति में वापस नहीं की जाएगी। वहीं इसमें यह स्पष्ट होना चाहिए कि पार्टी भारत के संविधान के प्रति तथा समाजवाद, पंथ निरपेक्षता और लोकतंत्र के सिद्धांतों के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखेगी। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता का अनुसरण करेगी। वहीं पार्टी के कम से कम 100 सदस्यों को व्यक्तिगत शपथ पत्र देना होगा कि उक्त व्यक्ति एवं पंजीकृत मतदाता है एवं और निर्वाचन आयोग द्वारा पंजीकृत किसी अन्य राजनीतिक दल का सदस्य नहीं है। यह शपथ पत्र कम से कम दो रुपए के स्टैम्प पेपर पर होना चाहिए। इसके अलावा आवेदक को पार्टी के बैंक खाते, पैन कार्यालय, आवेदक दल के पदाधिकारियों का इनकम टैक्स रिटर्न या इनकम क्रिमिनल रिकॉर्ड समेत ढेरों अन्य जानकारियां देनी होगी। भारत निर्वाचन आयोग की वेबसाइट पर इसके बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है, आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। वहीं अब जान लेते हैं कि देश भर में कितनी राजनीतिक पार्टियां हैं। निर्वाचन आयोग की वेबसाइट पर दी गई जानकारी के मुताबिक 23 सितंबर 2021 तक देश में कुल 2831 राजनीतिक पार्टियां रजिस्टर्ड थी। इसके बाद निर्वाचन आयोग ने तीन बार नोटिफिकेशन जारी करके इनएक्टिव पार्टियों को डीलिस्ट किया। 20 जून 2022 को 11,125, मई 2022 को सतासी और 13 सितंबर 2022 को छियासी पार्टियों को डीलिस्ट किया गया।
इस तरह अभी तक की जानकारी के मुताबिक देश में कुल 2574 पार्टियां हैं। हालांकि 13 सितंबर 2022 को जारी एक अन्य नोटिफिकेशन में निर्वाचन आयोग ने इन दो पार्टियों को इनएक्टिव की श्रेणी में डाल दिया है। इस तरह देखें तो फिलहाल देश में कुल दो हज़ार दो सौ चौरानवे राजनीतिक पार्टियां एक्टिव हैं। आइए अब जानते हैं कितने तरह की होती है राजनीतिक पार्टियां। निर्वाचन आयोग राजनीतिक पार्टियों को तीन कैटेगरी में रखता है। इनमें राष्ट्रीय पार्टी, राज्य स्तरीय या क्षेत्रीय पार्टी और रजिस्ट्रीकृत अमान्यता प्राप्त पार्टी शामिल है। राष्ट्रीय party election symbol reservation and allotment order उन्नीस सौ अड़सठ के तहत राष्ट्रीय पार्टी बनने के लिए तीन शर्तें तय की गई है। इनमें से एक भी शर्त पूरी होने पर किसी भी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। पहला, पार्टी ने चार या उससे ज्यादा राज्यों में लोकसभा चुनाव या विधानसभा चुनाव लड़ा हो, साथ ही इन चुनावों में उससे सभी राज्यों में कम से कम छह फीसदी वोट मिले हो। इसके अलावा उस पार्टी को कम से कम चार उम्मीदवार किसी राज्य या राज्यों से सांसद चुने जाएं। दूसरा, पार्टी लोकसभा की कुल सीटों में से कम से कम दो फीसदी सीटें जीत जाए। जीते हुए उम्मीदवार तीन अलग-अलग राज्यों में होने चाहिए। तीसरा, पार्टी कम से कम चार राज्यों में क्षेत्रीय पार्टी होने का दर्जा हासिल कर ले। अब बात करते हैं दूसरी पार्टी, क्षेत्रीय पार्टी पर। क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा पाने के लिए पांच शर्तें तय की गई है। इनमें से किसी एक शर्त को पूरा करने पर क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। पहला, पार्टी को विधानसभा चुनाव में उस राज्य के कुल वैध मतों का कम से कम छह फीसदी वोट मिला हो और उस राज्य की कम से कम दो विधानसभा सीट पर जीत दर्ज की हो। दूसरा, पार्टी को लोकसभा चुनाव में राज्य के कुल वैध मतों का कम से कम छह फीसदी मत मिला हो और उस राज्य की एक लोकसभा सीट पर जीत मिली हो। तीसरा, राज्य की विधानसभा की कुल सीटों का तीन फीसदी या कम से कम तीन सीटें इनमें से जो ज्यादा हो वो पार्टी को मिला हो। चौथा, पार्टी ने लोकसभा चुनाव में हर 25 सीटें में से कम से कम एक सीट जीती हो। पांचवा, पार्टी को राज्य में हुए लोकसभा या विधानसभा चुनाव में आठ फीसदी वोट मिल जाए। अब बात कर लेते हैं रजिस्ट्रीकृत अमान्यता प्राप्त पार्टी। इनमें वो सभी पार्टियां आती है जिनका रजिस्ट्रेशन तो हुआ है, लेकिन वे ऊपर दी गई राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टी की कोई भी शर्त पूरी नहीं करती हैं। इनमें आमतौर पर नई और बेहद कम वोट फीसदी वाली पार्टियां आती हैं। वहीं अब बात करते हैं कि राष्ट्रीय पार्टी बनने के बाद क्या-क्या फायदे मिलते हैं। पहला, राष्ट्रीय पार्टी का चुनाव चिन्ह सुरक्षित होता है, यानी देश भर में कोई दूसरी पार्टी या प्रत्याशी इस चुनाव चिन्ह का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। दूसरा, राष्ट्रीय पार्टी को नामांकन दाखिल करने के लिए सिर्फ एक प्रस्तावक की जरूरत होती है। तीसरा, राष्ट्रीय पार्टियां अपने चुनाव प्रचार के दौरान 40 स्टार प्रचारक तक रख सकती है। इनकी यात्रा के खर्च को उम्मीदवार के लिए चुनावी खर्च में नहीं जोड़ा जाएगा। राष्ट्रीय पार्टियों को अध्यक्ष और पार्टी कार्यालय के लिए राजधानी दिल्ली में सब्सिडी दर पर बंगला किराए पर मिलता है। राष्ट्रीय पार्टियों को दो सेट मतदाता सूची मुफ्त में मिलती है। साथ ही इन पार्टियों के उम्मीदवारों को भी आम चुनाव के दौरान एक सेट मतदाता सूची दी जाती है। राष्ट्रीय पार्टियों को आम चुनाव के दौरान आकाशवाणी पर प्रसारण के लिए ब्रॉडकास्ट और टेलीविजन ब्रॉडकास्ट मिलते हैं। तो ये थी राष्ट्रीय पार्टी मिलने के लाभ। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे Janhit Times.